मैं सबसे पहले अनुरोद करूँगा शिरी केसी वेनु गोपाल जी से, शिरी पवन बंसल जी से, कि वो कॉंग्रेस का तिरंगा पठका कनहिया कुमार जी को पहना कर उनका उपचारिक स्वागत कॉंग्रेस पार्टी में करें। माइक स्वागत करेंगे। और उनके साथ साथ भक्ता चरंदास जी से, केसी वेनु गोपाल जी से, बंसल साहब से, कि वो जिगनेश मेवानी जी कभी अपचारिक तोर से हमारी विचारधारा से जुड़ने के लिए, कॉंग्रेस की विचारधारा के साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर लड़ने के लिए स् करें बहुत शुक्रिया और कि अब करें भी आखें नाखें आखेंगेंगे इताव करता है अभर राव्ड, यॵर्ड दो इंपनी प्रोल्ट करेंगे तुच्छिय से दिश्ट सिट्ट शुक्रियों यूजिट इंपड देखेंगे लेखेंगे लेखेंगे अविए उपलाल इपल देखेंगे वी विल वी विल वी विल वी विल आप थोड़ा सा इंजार कीजिए और मैं अब अनुरोद करूँगा हमारे युवा साथ ही कनहिया कुमार जी से के वो अपनी बात आपके समक्ष रखेंगे कनहिया जी सबसे पहले इस संबाददाता सम्मिलन में आये हुए मैं अपने सभी पत्रकार साथियों का और मैं देख रहा हूँ कि कुछ ऐसे दोस्त भी हैं जगह की कमी के चलते कमरे में आ नहीं पाये हैं लेकिन सुन रहे हैं बाहर खिरकियों से मैं आप सब का स्वागत करता हूँ और मंच पर उपस्थित ए आई सी सी और्गनाजेशन के जनरल सेकरेटरी वेनु जी जनरल सेकरेटरी सुर्जेवाला जी एस सी डिपार्टमेंट के चेर्मेन नितिन राउज जी बिहार के परभारी भग्चरंदास जी बिहार के अध्यक्ष मदन मोहनजा जी और कॉंग्रेस पार्टी के ट्रेजरर पवन बंसल जी हमारे युवा साथी और गुजरात कॉंग्रेस के वर्किंग प्रेशिडेंट बाई हार्दिक पतेल जी और हमारे आंदोलन में कदम से कदम मिलाकर हर घरी हमारा साथ देने वाले हमारे साथी बटगाम से निर्दलिया विधायक साथी जिगनेश मिवानी जी मैं आप सब का आभार विक्त करता हूँ और मैं अपने पत्रकार साथियों से कुछ चीजों को लेकर मुखातिब हो उससे पहले आज ये एक इतिहासिक दिन है आज सहीदे आजम भगत सिंग की जैनती है लोग शहीद होते हैं भगत सिंग सहीदे आजम हैं सहीदे आजम इसलिए हैं कि आज हम लोग जहां माल्यारपन करने के लिए गए थे सहीद पार्क वो सहीद पार्क एक इतिहासिक पार्क है वो हिस्सा है फिरोस्था कोटला फोट का जहां पर चंदरसेखर आजाज जी की अध्यक्षता में हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी की गुप्त मीटिंग हो रही थी अंग्रेचों के जमाने में करांतिकारी छुपकर मीटिंग किया करते थे नौजवान तरुन भगत सिंग एक परपोजल लेकर के आए कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी का नाम अब हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी होना चाहिए यह एतिहासिक छन वो एतिहासिक भूमी और हमारे युवाओं के आइकन सहीद आजम भगत सिंग को हम अपना नमन प्रस्तूत करते हैं आज एक दुखट घटना भी हमारे जिले में हुई है बजरपात के चलते दो बच्चियों का निधन हो गया है मैं इस मंद से उनके प्रती सोक व्यक्त करता हूँ और उनके परिवार के प्रती अपनी समवेधना व्यक्त करता हूँ दोस्तों मुझे लगता है कि बहुत कुछ कहने की जरूरत नहीं है आज कल सूचना करांती के इस दौर में हमसे ज़्यादा मालूम हमारे पत्रकार साथियों को होता है तो बहतर ये होगा कि आप सवाल पूछें मैं आपका जवाब दूँ लेकिन आप सवाल कहां से पूछेंगे और आपके मन में कौन से सवाल चल रहे है इसका थोरा सा अंदेशा है मुझे थोरा अंदाजा भी है सबसे पहले मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ कि आपने पत्रकारिता की उस मिसाल को जिन्दा रखा है कि कम से कम विपक्च से तो सवाल करते हैं न ताकि इस देश को याद रहे कि पत्रकारों का काम है सवाल पुछना तो मैं आपके हर सवाल का जवाब दूँगा जितना सवाल आप पुछना चाहते हैं पुछिएगा बारी बारी से पुछिएगा सारे सवालों का जवाब दूँगा बस एक सवाल का जवाब जो मुझे लगता है का आप सब के मन में होगा कि आप कॉंग्रेस पार्टी क्यों जॉइन की हैं उस सवाल का जवाब दे करके मैं हमारे जो अध्यक्ष हैं उनकी तरफ मुखातिप होँगा माईक उनको समर्पित करूँगा मैं कॉंग्रेस पार्टी इसलिए जोइन कर रहा हूँ कि मुझे यह महसूस होता है कि इस देश में कुछ लोग वो सिर्फ लोग नहीं है वो एक सोच है वो इस देश की सत्ता पे इसका इतिहास इसका बरतमान और इसका भविस्थ खराब करने की कोशिश कर रहे है वो जो सोच है उस सोच के बारे में आप अपने आप समझ जाएंगे क्योंकि कहीं मैंने पढ़ा था कि आप अपने दुश्मन का चुनाव कीजिए अपने विपक्ष का चुनाव कीजिए दोस्त अपने आप बन जाएंगे तो हमने ये चुनाव किया है हम इस देश की सबसे पुरानी पार्टी सबसे लोकतांत्रिक पार्टी मैं जोड़ दे करके बोल रहा हूँ लोकतांत्रिक पार्टी ताकि आप लोग पड़िवार बात पे सवाल जरूर कीजिएगा लोकतांत्रिक पार्टी में हम इसलिए सामिल होना चाहते है कि हमको लगता है और सिर्फ हमको नहीं लगता है इस देश के लाखों करोरों नौजवानों को ये लगने लगा है कि अगर कॉंग्रेस नहीं बचा तो देश नहीं बचेगा और ये बात मैं आपको असपस्ट कर देता हूँ देश में परधान मंतरी अब भी है देश में परधान मंतरी इससे पहले भी थे देश में आगे भी परधान मंतरी होते रहेंगे लेकिन आज जब हम लोग स्री राहुल गांधी जी के उपस्थिती में फॉर्मली कॉंग्रेस पार्टी का फॉर्म भर रहे थे तो साथी जिगनेश ने संबिधान की कौपी दी और हमने उनको भगत सिंग, गांधी और अंबेटकर की तस्वीर प्रस्तूत किया क्योंकि हमारा ये मानना है कि आज इस देश को भगत सिंग की बीरता की जरूरत है, भगत सिंग के साहस की जरूरत है, आज इस देश को अंबेटकर की समानता की जरूरत है और आज इस देश को गांधी की एकता की जरूरत है गांधी जब कहते हैं रगुपति रागव राजा राम पतीत पावन सीता राम ईश्वर अल्ला तेरो नाम सब को सन्दमति दे भगवान ये गांधी की एक्ता है जब अमबेटकर कहते हैं कि किसी भी समाज का मुल्यांकन वहां महिलाओं की क्या इस बात से होगा तब वो समानता की वकालत कर रहे होते हैं मैं नहीं मानता हूँ कि डॉक्टर बाबा साथ भीमरा अमबेटकर किसी एक समुदाय के नेता थे कॉंग्रेस पार्टी ने संबिधान सभा ने डॉक्टर बाबा साथ भीमरा अमबेटकर को संबिधान बनाने की जिम्मेवारी दी और उस संबिधान के प्रियम्बन में यह लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक परभुत संपन समाजबादी धर्म निडपेश लोकतांत्रि गनराज्य बनाने के लिए इसमें सहमानता न्याय के मूल नहीं और जब भगत सिंग कहते हैं कि आप व्यक्ति को कुचल सकते हैं विचारों को नहीं आप बम और पिस्तॉल से कभी इनकलाब नहीं ला सकते हैं उस साहस की जरूरत है हमको मुझे नहीं लगता है मेरे बहुत सारे राजनितिक दोस्तों को यह लगता है मुझे लगता है कि यह देश 47 से पहले वाली इस्थिती में चली गई है लेकिन जिनको लरना है उनके पॉलिटिकल इमेजनेशन में आज भी हर कोई अपना अपना सोरूम बचाने के चक्कर में है रे भाई मौल में आग लग गया है दोकान बचाओगे बस्ती में जब आग लग जाती है न बेडरूम की चिंता नहीं करनी चाहिए आज हम इस मुहाने पे खरे हैं कि इस देश के भीतर भारतिय होने की जो पहचान है जिसमें बुद्ध नहीं थे जिसमें कबीर नहीं थे जिसमें नानक नहीं थे जिसमें हर बार हर दौर में सत्ता से सवाल पूछने का साहस होता है उस भारतिय चिंतन परंपरा को बचाने की जरूरत है इसलिए हम कॉंग्रेस पार्टी में सामिल हुए है कि कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो गांधी की विराशत को लेकर के आगे चलेगा कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो सरोजनी नाइडू के विचारों को लेकर के चलेगा कॉंग्रेस पार्टी वो पार्टी है जो हम बेटकर, नहरू, अस्फाक उल्लाखान, सहीद आजम भगत सिंग और मौलाना अबुलकलाम के आजाद के रास्नों पे चलेगा हम जब भी समानता और बराबरी की बात करते हैं यह कुछ व्यक्तियों तक सीमित नहीं है यह भारतिय होने का इतिहास है और इस भारतिय होने के इतिहास को अपने आप में यदि कोई समेटे हुए है तो यह देश की सबसे पुरानी पार्टी है और जो लोग कह रहे हैं विपक्च कमजोर हो गया है यह सिर्फ विपक्च के लिए चिंता की बात नहीं है यह मैं नहीं कह रहा हूँ कोई सास्त्र, कोई किताब उठा करके देख लीजिए जब विपक्च कमजोर हो जाता है सत्ता ताना साही रुख अख्तियार कर लेती है इसी लिए देश की सबसे बरी विपक्ची पार्टी मैं कोई गुना गनित नहीं कर रहा हूँ लेकिन मुझे यह बात सीधे तोर पे समझ में आ रही है कि देश के लोग सभा में 545 सीट है 200 लगभग सीट ऐसे है जहां भाजपा के सामने कॉंग्रेस के अलावे कोई विकल्प नहीं है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि मेरी जिम्मेवारी सिर्फ एक पार्टी के लिए है लेकिन जो पार्टी सबसे बरी पार्टी है सबसे बरी भी पक्षी पार्टी है उस पार्टी को अगर नहीं बचाया गया अगर बरे जहाज को नहीं बचाया गया चोटी चोटी कस्तियां भी नहीं बचेगी इसलिए और मैं जब यहां बैठा हुआ हूँ मेरे इतिहास को मेरे बरतमान को लोग देख रहे हैं बहुत सारे सवाल हैं वो आएंगे उनका जबाब मैं दूँगा लेकिन यह जो एतिहासिक जिम्मेवारी है उस जिम्मेवारी से मैं अपना मुह नहीं मोर सकता हूँ मैं जहां पैदा हुआ जिस पार्टी में पला बढ़ा उसके पर्टी मैं आभार विक्त करता हूँ उसने मुझे सिखाया पढ़ाया लगने का जजबा दिया है लेकिन उस पार्टी के साथ साथ मैं उन लाखों करोरों लोगों को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ जो किसी पार्टी से जुड़े हुए नहीं थे अपने स्कूल के वाटसेप ग्रूप में जब हम लोगों के उपर अनावस्यक आरोप मढ़े जाते हैं तो अपने दोस्तों से लर रहे थे अपने घरों में डिनर टेबल पे लर रहे थे लोगों की दोस्तियां तूट गई हम लोगों के आंदोलन के समर्थन में और मैं मजात नहीं कर रहा हूँ लोगों के डिवोर्स तक हो गए ये जो देश में एक बैचारिक संघर्स छिड़ा है उस बैचारिक संघर्स को कॉंग्रेस पार्टी ही नित्रित दे सकती है ये हमारा भरोसा है और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि हमारे देश के जो लाखों करोडों नौजबान आपके माध्यम से सुन रहे हैं उनसे भी मैं आगरा कहता हूँ दिवाल पर बैच कर टुकुर टुकुर मुह ताकने का वक्त नहीं है ये अर्जेंसी का टाइम है और इस अर्जेंसी के टाइम पे दिवाल पे बैच करके दाया जाएं की बाया जाएं ये मत सोचिए जब आप जंग में होते हैं तो आपके पास जो एविलेबल चीजे होती हैं आप उससे मुकाबला करने की कोशिस करते हैं कॉंग्रेस पार्टी एक बड़ी जहाज है अगर कॉंग्रेस पार्टी बचेगी तो हमारा मानना है इस देश के लाखों करोडों नौजवानों की अकान चाएं बचेगी गांधी की मिमान सा बचेगी भगत सिंग के सपनों का भारत बचेगा और डॉक्टर बाबा साब भिम्रा अंबेदगर की समानता का भारत का निर्मान संभब हो पाएगा इसी आसा और उम्मीद के साथ मैं इस पार्टी से जुरा हूँ और मुझे पूरा भरोसा है कि कॉंग्रेस पाटी जो अपने आपको एक लोगतांत्रिक पाटी कहती है आजादी के साथ अपनी पूरी मुखरता के साथ सत्ता से सवाल पूछना और लोगों के हक के लिए लरना भिरना संघर्स करने में हमारे साथी रहेंगे हमारे सहयोगी रहेंगे और ये परिवार संघ परिवार नहीं वो क्या परिवार जो परिवार छोड़ कर परिवार बनाना परे वो परिवार जो आपको परिवार छोड़ने के लिए नहीं कहता है कहता है कि अपने परिवार में रहिए अरे महात्मा गांधी कस्तुर्वा गांधी को ले करके अंग्रेजों से लड़ गए बताईए इनको अपना घर छोड़ना पड़ा कोई जरूरी है क्या घर पडिवार के साथ रहना है बहुत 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 शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद क्या क्या है दो जब हो रहना हम पड़ाईए